गाइज अगर आप भी स्नैपसीड ऐप का यूज करके अपनी ऐसी फोटो को ऐसा एडिट करना चाहते हो, आप देख पा रहे हो ये बिफोर की फोटो है एंड ये आफ्टर की फोटो है। तो अगर आप कुछ इस तरीके का एडिट करना चाहते हो सिर्फ स्नैपसीड ऐप का यूज करके, तो वीडियो कंप्लीट देखिए। वीडियो पूरा देखने के बाद हंड्रेड परसेंट आप इस तरीके का फोटो एडिट करना सीख जाओगे। चलिए बिना किसी तरीके इस वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। पहले गाइज आपको स्नैपसीड ऐप के अंदर अपनी फोटो को ओपन कर लेना है। आप देख पा रहे हो कि हमने इस फोटो को स्नैपसीड ऐप के अंदर ऐड कर लिया है। अब आपको इस पेंसिल वाले आइकॉन पर क्लिक करना है, सिलेक्टिव टूल पे क्लिक करना है एंड आपके स्किन पे जो भी रेडिश टोन दिख रहा होगा, देख पा रहे हो यहाँ पे स्किन डार्क है, तो यहाँ हम सिलेक्टिव टूल का यूज़ करेंगे। एंड वैसे ही हमें एक और सिलेक्शन क्रिएट करना है, वो हैंड पे होगा, ठीक है। एंड इन दोनों का आपको सेचुरेशन सिंपल से कुछ इस तरीके से कम कर लेना है एंड ब्राइटनेस को बढ़ा देना है। वैसे ही हम यहाँ पे भी करेंगे, सेचुरेशन को कम कर दिए एंड यहाँ पे हम ब्राइटनेस को बढ़ा देंगे एंड यहाँ डन पे क्लिक करना है। आप देख पा रहे हो ये देखो बिफोर आफ्टर, आपको फोटो के अंदर ना डिफरेंस समझ में आ रहा होगा। पहले फोटो थोड़ी सी डार्क थी, अभी थोड़ी सी लाइट हो गई। अब आपको इस पेंसिल के आइकॉन पे दोबारा से क्लिक करना है, यहाँ ट्यून इमेज पे जाना है। सबसे पहले कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू कुछ इस तरीके से बढ़ाकर प्लस फाइव कर लेना है। अब आपको एम्बियंस पे क्लिक करना है एंड एम्बियंस को कुछ इस तरीके से बढ़ा लेना है एंड इसको प्लस फोर्टी सिक्स कर लेना है। अब हाईलाइट्स को आपको माइनस फाइव कर लेना है, शैडोज को आपको बढ़ा लेना है, लगभग इसको आपको ट्वेंटी फोर कर लेना है एंड यहाँ आपको डन पे क्लिक कर लेना है। अब ये देख सकते हो बिफोर ये आफ्टर, फोटो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है अभी। तो गाइज अब आपको पेंसिल का आइकॉन पे दोबारा क्लिक करना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ जाना है, यहाँ आपको एक पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है एंड यहाँ से आपको स्मूथ टू को सिलेक्ट कर लेना है। Then यहाँ से आपको स्किन स्मूथिंग जो है यहाँ पे इसकी अमाउंट आपको प्लस फोर्टी फोर कर लेना है। आई क्लैरिटी के वैल्यू आपको बढ़ाकर प्लस ट्वेंटी फाइव कर लेना है एंड यहाँ आपको डन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब आपको दोबारा से पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करना है एंड यहाँ आपको एक डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, डिटेल्स पे क्लिक करना है। स्ट्रक्चर की वैल्यू आपको प्लस ट्वेल्व कर लेना है एंड यहाँ शार्पनिंग की वैल्यू प्लस फोर कर लेना है एंड यहाँ आपको डन पे क्लिक करना है। अब गाइज आपको ऊपर आपको शेयर का एक आइकॉन मिलेगा, शेयर पे क्लिक करना है एंड इस फोटो को आपको लाइटरूम ऐप के अंदर ऐड कर लेना है। अब गाइज आपको इस वाले प्रीसेट को लाइटरूम ऐप के अंदर पहले ऐड करना है। अब थ्री डॉट पे क्लिक करना है, कॉपी सेटिंग पे क्लिक करना है एंड इन सारे सेटिंग्स को यहाँ से जस्ट कॉपी कर लेना है। इस प्रीसेट को कैसे डाउनलोड करना है आप यहाँ पे देख सकते हो, Aarya Editz dot com आपको गूगल में सर्च करके डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। अभी हम बैक करके उस फोटो को ओपन कर लेते हैं जिसे हमको एडिट करना है। फोटो के अंदर आ जाने के बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ आपको एक पेस्ट सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको जस्ट टैप कर देना है। आप देख पा रहे हो पेस्ट सेटिंग पे क्लिक करते हमारी फोटो कुछ इस तरीके के एडिट हो गई, लेकिन अभी हमारी फोटो कंप्लीट एडिट नहीं हुई है। इसके अंदर हमें मैनुअली एडजस्टमेंट करना होगा। अब आपको जाना है यहाँ एडिट के टूल में, कलर पे जाना है, then आपको मिक्स टूल के अंदर जाना है।
अब आपको येलो कलर लेना है एंड इसकी ह्यू को कुछ इस तरीके से चेंज करना है। ग्रीन कलर आप देख पा रहे हो, ग्रीन कलर की वैल्यू लगभग आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो आपको कितना रखना है। मेरे ख्याल से इतना बहुत ज़्यादा बेटर लग रहा है। यहाँ पे देख पा रहे हो येलो कलर है, अगर हम इसको लेफ्ट साइड की तरफ करेंगे तो फोटो के अंदर कुछ इस तरीके से टोन आ रहा है। अगर राइट साइड की करेंगे तो कुछ देख पा रहे हो पूरा फोटो के अंदर ना ब्लू टोन आ रहा है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो हमें फोटो के अंदर ना हल्का सा रेड, मतलब ये येलो वाला टोन, ऑरेंज टोन चाहिए, तो हम इसको यहाँ पे सेट कर लेते हैं। यहाँ आपको सेचुरेशन दिख जाएगा, सेचुरेशन की वैल्यू थोड़ा सा कम कर लेते हैं। Then orange colour में जाएंगे एंड ऑरेंज कलर की सेचुरेशन थोड़ा सा और कम कर लेंगे गाइस। एंड यहाँ पे देख पा रहे हो लुमिनेंस, यहाँ पे ह्यू को थोड़ा सा चेंज करके माइनस सिक्सटीन कर लेंगे एंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा बेटर लग रहा है। रेड कलर का सेचुरेशन थोड़ा सा कम कर लेंगे एंड यहाँ आपको एक्वा एंड ब्लू कलर मिल जाएगा। इन सब का सेचुरेशन थोड़ा थोड़ा सा आपको इंक्रीज कर लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो इतना बहुत ज़्यादा सही लग रहा है। यहाँ डन पे क्लिक कर लेना है। ये सेटिंग आपको अपनी फ़ोटो के अंदर कर लेना है। अब आपको ब्लर पे क्लिक करना है एंड इसकी अमाउंट आपको प्लस हंड्रेड कर लेना है। अब थोड़ा सा टाइम आपको वेट करना होगा और याद रहे आपके फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन या वाईफाई कनेक्ट होना ही चाहिए, ठीक है। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे अभी वर्किंग आ रहा है एंड अभी देख पाओगे ये जस्ट हमारा फोटो में बैकग्राउंड ईजिली ब्लर हो गया। अब आपको यहाँ डन पे क्लिक करना है। आप देख पा रहे हो फोटो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। एंड गाइज अब आपको जाना है यहाँ से इफेक्ट्स टूल के अंदर। यहाँ से देख पा रहे हो टेक्सचर बहुत ज़्यादा हाई है और क्लैरिटी, तो हम क्लैरिटी को थोड़ा सा कम कर लेंगे, लगभग हम इतना रख लेते हैं। एंड टेक्सचर की भी वैल्यू कम कर लेंगे, तो इन दोनों को आपको थोड़ा थोड़ा सा कम कर लेना है। आप देख पा रहे हो अभी फ़ोटो दिखने में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। अब आपको जाना है डिटेल्स के टूल में, यहाँ शार्पनिंग की अमाउंट आपको बढ़ा लेना है, ठीक है। शार्पनिंग की अमाउंट लगभग आपको रख लेना है प्लस थर्टी वन। Then यहाँ से डिटेल्स की वैल्यू बढ़ा लेंगे। नॉइज़ के अंदर जाना है, नॉइज़ रिडक्शन की वैल्यू बढ़ाकर प्लस ट्वेंटी कर लेंगे। अब कलर नॉइज़ रिडक्शन की वैल्यू लगभग इसको भी प्लस ट्वेंटी सिक्स कर लेना है। ये सेटिंग आपको अपनी फ़ोटो के अंदर कर लेना है। अब डिटेल्स को आपको बढ़ा लेना है। अब आपको ऑप्टिक्स के अंदर जाकर इन दोनों को सिंपल से ऑन कर लेना है। अभी गाइज मैं आपको इस फोटो का बिफोर एंड आफ्टर दिखा देता हूँ। ये रही बिफोर की फोटो एंड ये आफ्टर की फोटो। देख पा रहे हो कि हमारी फोटो बहुत ही बढ़िया तरीके से एडिट हो गई है। जस्ट आपको शेयर के आइकॉन पे क्लिक करना है एंड इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ एक save gallery, save to device का ऑप्शन मिलेगा। जस्ट आपको सेव टू डिवाइस पे क्लिक करना है। ये देख पा रहे हो सेव कॉपी टू डिवाइस। अब ये फोटो हमारी गैलरी के अंदर इजीली सेव हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से आप स्नैपसीड ऐप का यूज़ करके, लाइटरूम ऐप का यूज़ करके अपनी फ़ोटो को बहुत ही बढ़िया तरीके से एडिट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Love you all, take care, bye bye.